दोस्तों वेलकम टो मैं चैनल मेरी मरजी तो आज मैं एक चीज के बारे में मैं बात करूंगी और मैं आज व्लॉग ऐसा ही चाहेगा मेरा मैं एक चीज के बारे में बात करूंगी और कभी-कभी मेरा वीडियो ऐसा भी चाहेगा कि मैं किसी टॉपिक के उगर मैं बात करूंग म्ज़े लगता है ये बहुत important है कुछ-पॉंट जो होता है life में। मुझह लगता है कि मेरे vlog से जाना चाहिए दो जन देखे, एक जन देखे मेरा इस वीडियो से और वो सीखे कुछ बस that's it मेरा मोटे भी ही रहता है और मेरे वीडियो में हर तरह के आप लोगों वो चीज मिलता है और मिलता जाएगा और मेरे को जो अच्छा लगता है मेरे को लगता है कि ये आप तक पहुचना चाहिए जानना चाहिए तो वो मैं करते हूँ बीच बीच म हुचा मैं बोल दे रही हूँ और एक होता है और एक नाम दे देता है कि self-respect और एगो कभी self-respect हो नहीं सकता है पहले तो ये जान लोग बहुत लोग बोलता है कि self-respect नहीं और उछ टोटली डिपरेंट थे ठीक है एगो में आपका आजाता है कि मैं ही सही हूँ और कोई सही हो ही नहीं सकता है ये चीज होता है ठीक है और एगो वाले लोगों में न सही और गलत इंसानों को परख नहीं है ठीक है जो एगो वाले लोग है आप मतलब सही इंसानों को वो परख नहीं सकते ठीक है ऐसा होता है क् और ये लोग न मेरे हिसाब से जिन लोगों के अंदर ये इगो है वो लोग जो अच्छे लोग उनके आस पास रहते हैं उनको खो देते हैं ये डिसेडवंटेज है ठीक है तो फर्स्ट अफ़ लो तो इगो को सेल्फ रेक्सपेक्ट का नाम मत दो ठीक है और इगो में बहुत कुछ आप लोग खो खो देते हो जो अच्छे आप लोग जो आप लोग का अच्छा चाहते है ना वो लोग मतलब जो आप लोग खो देते हो और मतलब और एक चीज है कि जो लोग मतलब जो लोगों को इगो है बहुत जादे इगोएस्टिक है वो लोग उन्ही लोगों के पास जाएंगे उन्हीं फ्रेंस लोगों के पास जाएंगे उन्हीं इंसानों के पास जाएंगे जो उनकी कदर कभी जिन्दिगी में नहीं करेंगे उन लोगों के पास ही जाते हैं ठोकर भी खाते हैं लेकिन उन लोगों का क्या होता है इगो कमता नहीं है इगो एक बहुत ड इंजरस चीज़ है वो ना जैसे बोला ना पुश्पा कभी जुगेगा नहीं मतलब ऐसा टाइब का मतलब गलती करेगा गलती होंगे अपना ही नुसकान नुकसान यस अपना ही नुकसान कर जा रहा है बड़ वो लोग समझेंगे नहीं और जब तक समझेंगे शायद लाइफ में बहुत जादा देरी हो जाएगा कि क्या मैंने खो दिया है कौन से मेरे आसपास के दोस्ते लोक ते जिन लोगों को मैंने अपनी ही हातों से इगो से मतनब गला खोट दिया है और तब वो लोग आसपास भटके गें भी नहीं तो जिन लोगों को बहुत जादा इगोईस्टिक हो थोड़ा सा अपने उपर काम करो ठीक है ये मत सोचो कि I am always right और sorry बोलना तो भई उन लोगों को आता ही नहीं sorry मतलब गलती करेंगे वो लोग जानते भी है कि वो लोग गलत कर रहे हैं आपके साथ कुछ भी ठीक है लेकिन वो लोग sorry नहीं बोलेंगे sorry आप निकाल नहीं पाऊँगे मतलब ऐसे ऐसे लोग है तो बहुत आप लोग अगर ऐसा है मेरा वीडियो भी शायद आप लोग का कुछ काम में नहीं आएगा जो मन में तो काली दोगे मेरे हिसाब से तो आप लोग न ऐसे last में ऐसा हो जाएगा आप लोगों के सामने स्रिफ मतलवी लोग रहेंगे ठीक है सिर्फ मतलवी लोग रहेंगे जो genuine person है आप लोगों के साथ नहीं रहेगा मतलवी आप लोगों का यूटिलाइस कहरेगा और लेकिन तब भी आप समझोगे नहीं यह चीज देखें ऐसा होता है इगोस्टिक प्रॉपर इगोस्टिक लोग बहुत बहुत इन लोगों को जुकना नहीं आता ना सौरी बोलना आता है ना उन लोगों को अपना गलती समझ में आता है और एक तरफ देखते हो ना वह लोग अपना ही जो खड़ा होता ना खोदते जा रहे है खोदते जा रहे है एक दिन इतना जादा डीप हो जाएगा वह उसी खड़े में अकले गिरेंगे और आसपास कोई भी नहीं रहेगा उसको उठाने के लिए क्यों नहीं रहेगा वह इंसान जो उसका मतलब साथ देते थे उन लोगों को तो खुदी हातों से उसका मतलब ढखेल दिया अपने लाइफ से तिरा ते तुम लोगों का कुछ जरूरत नहीं है ठीक है मेरे को तो ऐसा ही है मेरे को यह सब दोस्ती चाहिए कुछ भी कुछ भी हो कुछ भी हो सो इकोस्तिक जो लोग हो थोड़ा सा अपने उपर काम करो ताकि प्रॉब्लम में मतलब इतना जादा आप लोग फिर फिर प्रॉब्लम होगा फिर आप लोग रिग्रेट करने से भी नब वह जो अच्छे आप लोग का दोस्त होगा कुछ भी तो वो लोग नहीं आएग अगर अच्छा लगे यह वीडियो प्लीज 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 लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर कहीं पर मैं गलत हूं प्लीज करेक्ट मी ठीक है मैं भी मैं इंसान हूं हो भी सकता है मेरा थेंकिंग ठीक है न हो सकता है आप लोग भी आल रेके हल्दी रही जाहिंद